हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप Redmi 3S और Redmi 3S Prime में TWRP recovery को कैसे इंस्टॉल करेंगे उसके लिए आपके सब को सबसे पहले अपने फोन को power off कर लेना है और फिर volume down button और power off button को प्रेस करके fast food mode में चले जाना है fast food mode में जाने के बाद अपने फोन को PC के साथ connect कर लेना है देखिए मैंने अपने फोन को PC के साथ connect कर लिया है connect करने के बाद आपको अपने PC में जाना है और देखिए हैंपर my computer में click करना है फिर drive C में जाना है और फिर program file में जाना है फिर ADB में जाना है और description में दिया गया file को download करके उसमें आपको paste कर देना है यहां पर paste हो गया है paste होने के बाद आपको adb को open करना है यहां पर टाइप करना है आपको इंटरेट करना है देखिए आप फ्लैस होने लगा रिकावरी है जो फ्लैस हो गया है दो देखते हैं कि फोन में फ्लैस हो गया है कि नहीं तो उसके लिए आपको power button और वेल्म अपड़क्ट बटन और वेल्म डाउन बटन को प्रेस करना है तो देखिए यहां ट्वर्प रिकावरी मोड में रिपूट हो रहा है हमारे देखिए फोन रिकावरी मोड में खुल गया तो यहां सब्सक्रीष नीश्टाल हो गया इस्टाल होने के बाद आपको लेजी फ्लैसर नाम का एक फाइल है उसको अपने रिकावरी से इस्टाल कर ले है से आपको भूत हुने में अशना कोई दिकत नहीं होगा तो के दोस्तों गुद्वाइज हो में खोश्टिल आगिराप ताम इस बेली आप